Hello friends, welcome to my channel Dev gk tricks. सबसे पहले आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। और फ्रेंड्स, ये टेस्ट सीरीज हमारी चालू रहेगी, दीपावली हो या हमारा कोई भी त्यौहार हो, हमारी टेस्ट सीरीज यहाँ पर रुकने वाली नहीं है। आप हमारे टेस्ट सीरीज का फ़ायदा उठाइए और अपने एग्जाम को लक्ष्य रखिए, क्योंकि इस तरह के त्यौहार तो हमारे बार-बार आते रहेंगे, लेकिन ये जो हमारे एग्ज़ाम हैं वो हमेशा नहीं आते रहते हैं। आपको टारगेट निशाना लगाना है कि हमारा 22 और 23 है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस चैनल पे आप सबको पता होगा कि हमारी यहाँ पर टेस्ट सीरीज चालू रहती है, हिंदी की हो, जीएस की है, करंट अफेयर, यूपी स्पेशल, सभी की हमारी चालू है। रीजनिंग की वीडियो आपको 15 तारीख के बाद हमारे मिलेंगे, जहाँ पर आपको ऑफलाइन और साथ में हमारे ऐसे ही टेस्ट सीरीज चालू की जाएगी रीजनिंग की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर चलते हैं, आज हमारा टेस्ट सीरीज है हिंदी और जिसमें हम लोगों ने लिया है वर्णमाला। यहाँ पर हमारे छाछठ क्वेश्चन है और छाछठ क्वेश्चन में आपको जवाब देना है। हम आपसे यहाँ पर क्वेश्चन करेंगे और क्वेश्चन के लिए हम आपको समय देंगे 10 सेकेंड और 10 सेकेंड में आपको बताना है कि इसमें से कौन सही होगा। तो चलते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रयत्न के आधार पर ला किस प्रकार की ध्वनि है? ठीक है, प्रयत्न के आधार पर जो ला है वो किस प्रकार की ध्वनि है? ऑप्शन ए पार्श्विक, उत्क्षेप, प्रकंपित, संघर्षहीन। आपके पास 10 सेकंड का समय है, आप सोचिए आंसर क्या होगा। चलिए इसका आंसर देखते हैं। आंसर हमारा ए सही होगा, अर्थात जो ला हमारा शब्द है वो हमारा किसका है? पार्श्विक का है। ठीक है, किसका है? पार्श्विक का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन शब्द अमात्रिक है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? आपके पास चार ऑप्शन है और आपको जवाब देना है। 10 सेकंड का समय है आपके पास, देख लीजिए। कारखाना, अमिताभ, कलरव, चहचहाना। तो इसमें से आपको बताना है कौन सा हमारा अमात्रिक है। चलिए देखते हैं हमारा आंसर क्या होगा। आंसर हमारा सी नंबर सही होगा। जो कलरव है ये हमारा अमात्रिक शब्द है। ठीक है, ये हमारा कैसा है? अमात्रिक शब्द है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन महाप्राण वर्ग का है? निम्नलिखित में कौन सा महाप्राण आपको बताना है फ्रेंड्स। महाप्राण क्या होता है? तो अगर आप महाप्राण सीखे हैं तो आप आसानी से बता सकते हैं। समय आपके पास 10 सेकेंड। चलिए यहाँ पर आंसर हमारा देखते हैं क्या होगा। आंसर हमारा ए नंबर है, अर्थात हमारा कौन सा है यहाँ पर था। ठीक है, अब महाप्राण होते क्या हैं तो आप देख लीजिए, क्योंकि इस टेस्ट सीरीज में ऐसे ही हमारे क्वेश्चन मिलेंगे, तो हम लोग एक कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं ताकि अगला आने वाला क्वेश्चन आपके लिए सही हो। देखो महाप्राण जैसे कि मान लीजिए हमने यहाँ पर ए लिख लेते हैं कोई वर्ग, जैसे का, खा, गा, गा, घा और अंगा, ठीक है। तो इसमें से महाप्राण कौन होते हैं? तो अल्प प्राण होते हैं जो विषम शब्द होते हैं, ठीक है। अर्थात का, गा और अंगा ये हमारे अल्प प्राण हैं और ये हमारे जो सम स्थान रखते हैं ये हमारे कौन से महाप्राण है, ठीक है। तो यहाँ पर जो था हमारा आता है तो आपको पता है कि था हमारा किसमें होगा, ये हमारा ता के बाद था आता है, अर्थात हमारा क्या हो जाएगा, महाप्राण हो जाएगा। आप समझ गए होंगे कि महाप्राण क्या होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है कि हिंदी शब्दकोश में अंक व आहा किस वर्ण के साथ आते हैं? तो इसका जवाब आपको बताना है कौन सा होगा। चलिए आंसर देखते हैं। यहाँ पर आंसर हमारा बी सही होगा, ठीक है। आंसर कौन सा है? बी होगा। तो आप सबको पता है कि अंक और आहा हमारे कैसे हैं, ये हमारे स्वतंत्र स्वर नहीं है। स्वर की परिभाषा होती है कि स्वर वे होते हैं जो स्वतंत्र होते हैं, लेकिन ये स्वतंत्र शब्द हमारे नहीं हैं। ये हमारे कैसे होते हैं, ये हमारे देखिए इसमें आ के साथ हमारा क्या लग गया, अंक लिखा, अर्थात इसके पहले हमारा क्या आता है, आ आता है, ठीक है। तो ये हमारे स्वतंत्र स्वर नहीं है, ये हमारे जो व्यंजन संधि होती है वहाँ पर प्रयोग किया जाता है और अंक हमारा किसी भी शब्द को लिखने के लिए वहाँ पर प्रयोग करते हैं। और ये हमारा जो बोलते हैं संयुक्त स्वर की श्रेणी में आता है, अंक हमारा जो आता है संयुक्त श्रेणी के अंश में आता है और ये हमारा एक अनुस्वर है, ठीक है। ऐसा कैसा है, ये हमारा एक स्वर ऐसा है जो अनुस्वर है, अंक ये हमारा ऐसा है जो अनुस्वर है। चलिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है, छह वर्ण किसके योग से बना है? छह वर्ण किसके योग से बना हुआ है? तो आपके पास ऑप्शन है चार, और चारों ऑप्शन के लिए समय मिल रहा है आपका दस सेकंड। आपको बताना है इसमें से कौन सा आंसर सही होगा और आपको बताना है कि पूरी टेस्ट सीरीज के बाद आपने कितने यहाँ पर क्वेश्चन सही किए हैं। चलिए समय आपका पूरा हुआ और इसका आंसर देखते हैं हमारा कौन होगा। तो आंसर हमारा कौन सा है, ए नंबर सही होगा, ठीक है, ए नंबर सही होगा। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जो हमारे ये छह वर्ण है तो इसे बोलते क्या हैं, तो इसे बोलते हैं संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन की संख्या होती है हमारी चार, क्योंकि इस टेस्ट सीरीज में ऐसे ही हमारे क्वेश्चन होंगे। तो कौन कौन होते हैं, तो हमारे जो सा के बाद हमारा हा आता है, हा के बाद हमारा आता है कौन, छा, त्रक और ज्ञा, और एक हमारा होता है स्रा, ठीक है, स्रा। ये हमारे चार होते हैं संयुक्त व्यंजन। जो हमारा छा बनता है ये हमारा बोलते हैं का धन सा से बनता है, ठीक है, क्या बनता है, का धन सा से बनता है। और इसका त्रा हमारा कैसे बनता है, ता धन रा से बनता है, ठीक है। और इसके बाद ज्ञा कैसे बनता है, तो ज्ञा होता है ज्ञा, ठीक है, ज्ञा अर्थात हमारा ये ऐसे बनता है। सरा कैसे बनता है, तो सा धन रा इसके सहयोग से हमारा बनता है। अब चारों सीख गए होंगे। अब अगला देखते हैं हमारा क्वेश्चन, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई क्या है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई बताना है कौन सी होती है। आपके पास समय है दस सेकेंड।
चलिए आंसर आपको आ गया होगा, बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो इसका हमारा सी होता है। देखो, जो भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है ध्वनि होती है, ध्वनि या अक्षर बोल सकते हैं इसे, ठीक है, ध्वनि या अक्षर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण अल्प प्राण व्यंजन है? ठीक है, निम्नलिखित में कौन सा जो अल्प प्राण व्यंजन है, अभी हमने बताया था और आपको यहाँ पर सही जवाब देना है। आपके स्क्रीन पर चार क्वेश्चन है और आपको समय मिलता है दस सेकेंड। चलिए आप समझ गए होंगे कि अल्प प्राण हमारा कौन सा है, तो आंसर देखते हैं हमारा, इसका आंसर हमारा कौन सा है, सी आंसर सॉरी होगा। देखिए जैसे चा, छा, जा, झा, या अर्थात हमने विषम स्थान बताया था अल्प प्राण होते हैं, और जो सम स्थान होते हैं वो हमारे कौन होते हैं, महाप्राण होते हैं। यहाँ पर च वर्ण जो आ रहा है वो हमारे विषम स्थान पर आ रहा है, इस प्रकार से च हमारे यहाँ पर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? तो आपको चार ऑप्शन दिए हैं और आंसर आपको दस सेकंड में देना है। चलिए इसका हम आपको आंसर बताते हैं। इसका आंसर हमारा कौन सा डी नंबर हो जाएगा, ठीक है, डी नंबर हो जाएगा। ये ये स्पर्श व्यंजन में नहीं आता है, ये हमारे अंतःस्थ व्यंजन में आता है, ठीक है, अंतःस्थ व्यंजन में। स्पर्श व्यंजन की संख्या हमारी जो होती है पच्चीस होती है। का से लेके माँ तक जो होते हैं उनको स्पर्श व्यंजन बोलते हैं, और ये हमारा जो या है ये इसे बोलते हैं हम लोग अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है, समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, आपके पास क्वेश्चन है या रा ला वा व्यंजनों को कहते हैं। तो ऑप्शन ए है स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, उपयुक्त में से कोई नहीं। आपके पास समय मिल रहा है पाँच सेकंड क्योंकि हमने पढ़ दिया है। चलिए इसका आंसर आपको आ गया होगा। तो इसका आंसर हमारा क्या होता है, अभी हमने आंसर बताया था कि इन्हें अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं। जो या रा ला वा होते हैं इनको अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं, अर्थात ये हमारे अंदर से होते हुए बाहर को निकलते हैं और मुंह में हमारे जो ज़्यादा लड़खड़ाते नहीं हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में दंतव्य वर्ण कौन सा है? ठीक है, इनमें से दंतव्य वर्ण कौन सा है? समय आपके पास दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर देखते हैं दंत व्यंजन क्या होते हैं। तो सबसे पहले हमारा ये हमारा सी नंबर सही होगा, अर्थात ता होगा। तो दंत व्यंजन क्या होते हैं इनको पहले हम लोग समझ लेते हैं। देखो, जब हमारी जीभ में जो जीभ होती है दांतों से अगर लड़ती है तो वो हमारे दंत होते हैं। जैसे आप बोलिए ता था, तो जो दांत होते हैं वो हमारी जीभ को स्पर्श करते हैं, वो हमारे होते हैं क्या, दंत व्यंजन, है ना? और चा व्यंजन क्या कहते हैं? तो चा व्यंजन में क्या होता है? चा, छा, जा, अर्थात जो हमारी जीभ होती है वो तालु की स्पर्श करती है तो हमारे तालब व्यंजन हो जाएँगे, ये अंतास्थ व्यंजन थे आपको, है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ रहा है कि घा का उच्चारण स्थान कौन सा होता है? घा का उच्चारण स्थान कौन सा होता है? आपके पास समय है दस सेकेंड। चलिए इसका आंसर हमारा क्या होता है? ये कंठ व्यंजन होते हैं हमारे। अब कंठ व्यंजन क्या होते हैं? जिनका उच्चारण हमारे कंठ से होता है, अर्थात क वर्ग के जितने भी व्यंजन होते हैं वो हमारे कंठ व्यंजन होते हैं। मूर्धा व्यंजन के अंतर्गत हमारे जो ट वर्ग होता है उसमें मूर्धन होते हैं, अर्थात ऐसे वर्ण जिनको बोलने में अंदर की सांस अंदर ही रहती है, बाहर की सांस बाहर रहती है, उन्हें ट वर्ग में रखते हैं, अर्थात हमारा मूर्धा व्यंजन में आते हैं। तालु व्यंजन अभी हमने बताया था जो हमारे तालु से स्पर्श करते हैं, अर्थात चा छा जा हम हो जाएँगे। दंत व्यंजन जो ता था, अर्थात हमारे जो दांत हमारे तालु में दांत हमारे जो जीभ में स्पर्श करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है, निम्नलिखित में से अर्धस्वर कौन सा होता है? अर्धस्वर कौन सा है इसमें से आपको बताना है, दस सेकंड का समय है। चलिए इसका आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? आंसर ये हमारा है कौन सा? ये नंबर, ठीक है, या, ठीक है, ये हमारा किसमें आता है? अर्धस्वर। बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है ये कि अर्धस्वर हमारा कौन सा होता है, तो यह होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ रहा है, महाप्राण ध्वनियाँ व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित हैं? अभी हमने बताया था और ये आपके पास क्वेश्चन आ गया। चार ऑप्शन है और चारों ऑप्शन में आपको समय मिल रहा है दस सेकेंड। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तो महाप्राण हमने बताया था कि जो हमारे सम स्थान होते हैं, अर्थात हमारा दूसरा और चौथा, अर्थात इसका हमारा सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। महाप्राण ध्वनियाँ वो होती हैं जो सम और सम स्थान होती हैं, अर्थात दूसरा और चौथा स्थान रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं कि ऊष्म व्यंजन क्या होते हैं, ठीक है। ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? ऑप्शन आपको दिए गए हैं, समय आपके पास दस सेकेंड है। चलिए यहाँ पर ऊष्म व्यंजन क्या होते हैं? उस व्यंजन को संघर्षी व्यंजन कहते हैं और ये हमारे क्या होते हैं? सा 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 हमारे जो हा होते हैं ये चार होते हैं, ठीक है। और इनको बोलने में ऊष्मा उत्पन्न होती है, अर्थात अगर आपको अपनी हथेली को मुंह के सामने लगाएंगे और सा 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 हा को बोलेंगे तो उसमें ऊष्मा ऊष्मा उत्पन्न होती है और संघर्ष की जरूरत होती है। इसका आंसर हमारा ए नंबर सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है यहाँ पर, जिन चलिए यहाँ पर हमारे आ गया है आपके साथ स्क्रीन में क्वेश्चन है कि हिंदी के जिन वर्णों का उच्चारण करते समय केवल श्वास का प्रयोग किया जाए तो उन वर्णों को क्या कहते हैं? ऑप्शन चार हैं और समय आपके पास दस सेकंड है।
चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा हमारा है। तो ऑप्शन हमारा कौन हो जाएगा? अघोष। ठीक है, कौन सा यहाँ पर? अघोष। तो यहाँ पर अघोष और सघोष क्या होते हैं, इनको भी आपको पता होना चाहिए। अघोष, अघोष मतलब क्या होते हैं? तो जैसे आपने देखा कि का खा गा घा अंगा लिखे थे, तो उनमें से हमारे जो स्टार्टिंग में होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, और लास्ट में अर्थात जो का खा गा अंगा होते हैं, ये पांच वर्ड होते हैं। तो लास्ट की जो दो होते हैं अर्थात चार और पाँच, वो हमारे क्या होते हैं, और स्टार्टिंग के हमारे कौन होते हैं, वो हमारे होते हैं कौन से? तो अघोष हमारे क्या होते हैं, जो हमारे क्या होते हैं कि आ, कह सकते हैं कि स्टार्टिंग की जो तीन होते हैं, ठीक है, का खा गा, ये हमारे अघोष होते हैं। ये हमारे कहाँ से, का से लेके माँ तक जो स्टार्टिंग के तीन होते हैं अघोष होते हैं, और सघोष मतलब सभी हमारे जो हमारे लास्ट के बचते हैं वो हमारे उसी में पहुंच जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कौन वर्ण ओष्ठव्य नहीं है? कौन वर्ण ओष्ठव्य नहीं है, आपको यहाँ पर जवाब देना है। दस सेकंड समय है। चलिए यहाँ पर आंसर देखा जाता है, आंसर हमारा डी नंबर सही होगा। ठीक है, आंसर कौन हमारा डी है, अर्थात आ हमारा ओष्ठव्य नहीं है। ओष्ठ व्यंजन क्या होते हैं, जब दोनों ओठ आपस में भिड़ जाते हैं, अर्थात जैसे पा फा बा बा अम्बा अंग, जो पा फा बा भा मा, ठीक है, तो ये हमारे आते हैं किसमें, ओष्ठव्य व्यंजन में आते हैं। वो को बोलते हैं, वो भी थोड़ा सा जुड़ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, अल्प प्राण ध्वनियाँ के समूह कौन है? अल्प प्राण के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? तो इसका भी हमने आपको बताया था क्वेश्चन, अब आपको जल्दी कर दे रहे हैं। तो स्टार्टिंग की जो हमारे तीन होते हैं हमारे कौन है, का खा गा, ये हमारे क्या होते हैं, अल्प प्राण होते हैं। का खा, सॉरी यहाँ पर देख लीजिए, जैसे का खा, खा गया ये हमारा सम स्थान रखता है, तो हमारा ये हो जाएगा जैसे ये हमारा चा जा इया, ये हमारा कौन सा हो जाएगा, अल्प प्राण हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है कि वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है। तो वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है, क्या नहीं होता है, रंग, आकाश, जाति, अक्षर। तो इसका हमारा सही जवाब क्या होगा, यहाँ पर देखिए आंसर हमारा बी नंबर है कि वर्ण का अर्थ हमारा आकाश से नहीं होता है, ठीक है, और रंग, जाति, अक्षर से होता है। ये क्वेश्चन अभी आया था पुलिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि कौन वर्ण घोष नहीं है, ये आपको बताना है, कौन सा वर्ण घोष नहीं है। चलिए यहाँ पर हमारा आंसर देखते हैं, आंसर हमारा बी, आंसर बी हमारा ये घोष नहीं है। अगर आपने ये चैप्टर नहीं देखा है कि घोष और अघोष क्या होता है, तो आप हमारे टेलीग्राम नंबर से जुड़ जाइए, या आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये घोष वाला चैप्टर हमारा जो वीडियो है डाल दिया जाएगा, आप क्लिक करके उसे देख पाएंगे। और जितना भी हम यहाँ पर पढ़ा रहे हैं इसका एक ही वीडियो में हमने बना दिया है, और उस वीडियो को आप देखिए, आपको ये कन्फ्यूजन पूरा चैप्टर दूर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि जिन ध्वनियों को अनुस्वर कहा जाता है वो कौन सी होती हैं। ऑप्शन आपके पास चार है, समय आपके पास दस सेकेंड।
चलिए आंसर देखते हैं। आंसर ए हमारा है कि स्वर के बाद, स्वर के बाद आने वाली जो नासिक ध्वनियाँ होती हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, उनको बोलते हैं कि ये अनुस्वर कहा जाता है, ठीक है, उनको अनुस्वर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया है कि किस शब्द में ऋषि स्वर नहीं है, तो इसमें से कौन सा नहीं होगा, आपको बिल्कुल से दिख रहा होगा कि डी नंबर हमारा सही होगा। चलिए कुछ स्पीड लेते हैं। निम्नलिखित में कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं, तो कंठ ध्वनियाँ हमारी कौन सी होती हैं, तो हमने बताया था जो का खा गा होते हैं वो कंठ ध्वनियाँ होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओ और औ किस प्रकार के वर्ड हैं, ओ औ किस प्रकार के वर्ड हैं, तो ये हमारे कौन सा है, ऑप्शन डी होगा, कंठोस्थ हैं। कौन है हमारे हैं, कंठोस्थ हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है यहाँ पर, निम्नलिखित में ओष्ठ ध्वनियाँ नहीं हैं, तो ओष्ठ ध्वनियाँ हमारी कौन सी नहीं है, तो ऑप्शन ए हमारा इसका सही होगा, अर्थात हमारा जो चा होता है वो हमारा देखो दूसरे में होता है, ठीक है, में हमारा नहीं होगा, यहाँ पर ए नंबर हमारा नहीं है और हमारे सभी हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, समय है दस सेकेंड, क्वेश्चन आ गया है कि इसमें से तालव्य ध्वनियाँ कौन सी हैं। जिस क्वेश्चन में समय कम लगेगा हम उसको जल्दी से बता देंगे और जो समझने वाले हैं क्वेश्चन उनको हम आपको टेस्ट तरीके पे लेंगे ताकि टेस्ट भी थोड़ा बड़ा ना हो पाए। इसका सही हमारा आंसर क्या होगा तालव्य ध्वनियों में, तो आंसर ए हमारा सही होगा, चा छा जा झा जो यहाँ होती हैं ये हमारे इसी के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। लास्ट लास्ट जो पंचम वर्ण होता है वो इसी में आता है, मगर उसे पंचम वर्ण बोल देते हैं। नेक्स्ट है कि कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है, तो देखो अभी अल्प प्राण वाला हमने बताया है, आपके पास समय दस सेकंड का है, आपको जल्दी से बताना है। चलिए यहाँ पर आंसर देखते हैं, आंसर हमारा डी हो जाएगा सही। ता नंबर हमारा ता है क्या, ये हमारा अल्प प्राण है, ठीक है। अभी बताया था ता था दा धा हमारे जो स्टार्टिंग में विषम स्थान होते हैं उन्हें अल्प प्राण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी की स्पर्श घोष महाप्राण दंतव्य ध्वनियाँ में है कौन सा है यहाँ पर, तो यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारे ये सभी जो घोष महाप्राण दंत व्यंजन व ध्वनियाँ हैं तो किसकी हैं, तो यहाँ पर आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, आंसर हमारा सी है। था हमारा जो आता है ये अंतर्गत होता है कि हिंदी की स्पर्श घोष महाप्राण, ठीक है, दंत, ये सभी हमारे में ता था जो हमारा था आ जाता है, ठीक है, था उसी में शामिल हो जाता है सभी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंदी की स्पर्श घोष महाप्राण ओष्ठ व्यंजन हमारी ध्वनियाँ कौन सा है, तो इसका आंसर हम लोग देखते हैं हमारा कौन हो जाएगा, तो ए नंबर से हो जाएगा भाव हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि निम्नलिखित में कौन सा स्वर संवृत है, कौन सा स्वर संवृत है, तो इसका आपको जल्दी से समय दे रहे हैं पाँच मिनट पाँच सेकंड का, आप देख लीजिए। चलिए यहाँ पर आंसर देखते हैं, सी नंबर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि हिंदी की बा ध्वनि है, बा ध्वनि कौन सा है, तो आपको जल्दी से बताना है, दस सेकंड का समय है।
चलिए आंसर देखते हैं यहाँ पर। आंसर आपका बी नंबर है। देखो, जो ओष्ठम ध्वनियाँ होती हैं, दोनों ओठ हमारे क्या होते हैं, आपस में भिड़ जाते हैं, तो वो हमारे होते हैं जैसे पा फा बा भा, हमारे उसी में आती है, अर्थात ये हमारा ओष्ठ ध्वनियाँ हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, निम्नलिखित में से दंत ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो आपको यहाँ पर समय मिलता है दस सेकंड का। चलिए यहाँ पर हमारा दंत पूछा था और दंत में हमारा ता नंबर सही हो जाएगा, अर्थात ता था दा हमारी जो होती हैं दंत होती हैं, क्योंकि ता वाला हमारा होता है, अर्थात हमारी जो जीभ होती है वो हमारे दांतों से स्पर्श करती है, अर्थात हमारे ये दंत व्यंजन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, निम्नलिखित ध्वनियों में से कौन सी दंतोस्य दंतोस्य है? ठीक है, कौन हमारा दंतोस्य है? तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, समय आपके पास दस सेकेंड। आपने कितनी तैयारी कर ली है ये आप इस वीडियो में जांच सकते हैं, क्योंकि हमने पूरे पूरे टॉपिक का एक ही, जैसे कोई टॉपिक होता है उसका पूरा वीडियो हम ऐसे ही लाते हैं। चलिए समय हो गया आपका पास, यहाँ पर देख लेते हैं आंसर हमारा डी नंबर सही किया है, अर्थात हमारा जो वह होता है वो हमारा दंत्योस्तम होता है, अर्थात दांत वाले व्यंजन में भी आता है और हमारा सिद्ध में कहता है कि हमारे ये उस उसमें अंतःस्थ व्यंजन में भी आता है। ठीक है, अंतःस्थ व्यंजन और साथ में दंत व्यंजन के अंतर्गत भी इसको रखा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, निम्नलिखित वर्डों में से कौन सा मूर्धन्य ध्वनियों का है? कौन मूर्धन्य ध्वनियाँ है? आपको मूर्धा धन्य मूर्ध वाले बताना है। ठीक है, मूर्ध जो हमारे व्यंजन होते हैं कौन होते हैं? समय आपके पास दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर आंसर देखते हैं कि मूर्ध होते हैं तो कौन होते हैं? टा ठा डा ढा, अर्थात हमारा बी नंबर इसका सही होगा। जो टा ठा डा ढा होते हैं ये हमारे मूर्ध व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, क्वेश्चन है आपके पास, सा ध्वनि का उच्चारण क्या है? अर्थात जो सा ध्वनियाँ होती हैं इसका उच्चारण क्या है? आपके पास समय है दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर हमारा सा ध्वनि किसमें आता है? तो ये हमारा आता है, देखिए बी नंबर आता है। ठीक है, किसमें आता है? तालव्य व्यंजन में। ठीक है, जो सा आता है वो हमारा किसमें आ जाता है? तालव्य आता है। तालव्य क्या होते हैं? अर्थात तालु से स्पर्श करते हैं, जैसे चा छा जा झा, अर्थात जो हमारे चा वर्ण के थे वही हमारे क्या थे? तालव्य थे। तो तालव्य व्यंजन में भी हमारा कौन सा सा आ जाता है। ठीक है, अर्थात सा को हम लोग तालव्य व्यंजन में यहाँ पर काउंट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पैंतीस नंबर और अभी समय है आपके पास दस सेकेंड। पारसी व्यंजन पूछ रहा है, पारसी कौन है? चलिए इसका आंसर यहाँ पर देखते हैं क्या हो जाएगा। आंसर हमारा यहाँ पर बी नंबर सही किया गया है। ठीक है, बी नंबर सही है, ला। ला हमारा क्या है? ये पारसी व्यंजन होता है। ठीक है, पारसी व्यंजन कौन होता है? ला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे आ रहा है आपका, निम्नलिखित में कौन सा पश्च स्वर है? कौन सा पश्च स्वर है आपको यहाँ पर बताना है।
चलिए आंसर यहाँ पर देखते हैं। तो ए नंबर हमारा सही हो जाएगा कि पश्च स्वर हमारा कौन है? यहाँ पर आ। आपको पता था कि जो स्वर होते हैं यहाँ पर स्वर के बाद दे दिया है तो तुरंत आपको देखना चाहिए था कि यहाँ पर स्वर दिया गया है, ठीक है। और स्वर यहाँ पर एक ही दिया गया था, आंसर हमारा बिल्कुल खुला था। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो ये काफ़ी बार क्वेश्चन आता रहता है, आप देख सकते हैं। तो आपको समय बहुत ही कम है, आंसर जल्दी दीजिए। चलिए भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो हमारे वर्ण होती है, ठीक है। वर्ण होती है या इसे जो भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कह सकते हैं या अक्षर बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको है कि वर्णमाला कहते हैं, तो वर्णमाला किसे कहते हैं? ऑप्शन आपके पास चार आ गए हैं और समय आपके पास दस सेकंड का है। चलिए इसका हमारा क्या हो जाएगा? तो ये हमारे वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या बोलते हैं? वर्णमाला कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित कंठभ ध्वनियाँ कौन सी होती हैं? कंठभ ध्वनियाँ हमारी कौन सी हैं? ऑप्शन है चार, समय है दस सेकंड। चलिए यहाँ पर आंसर हम लोग देखते हैं कि कौन हो जाएगी कंठभ ध्वनियाँ। तो जो हमारी कंठ से निकलती है अर्थात का और खा, हमारा ए नंबर यहाँ पर सही हो रहा है, ठीक है। तो हमारे कौन सा आंसर हो जाएगा? का और खा यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया जा रहा है चार ऑप्शन, ये स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन व्यंजन कौन है, मूर्ध व्यंजन कौन है। बार बार वही हमारे क्वेश्चन आ रहे हैं घूम फिर के। चलिए यहाँ पर आंसर देखते हैं। तो मूर्ध व्यंजन कौन होते हैं? टा ठाड में आते हैं, अर्थात सी नंबर हमारा सही हो जाएगा यहाँ पर टा और ठा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में अल्प प्राण कौन से हैं? अल्प प्राण कौन से हैं आपको यहाँ पर बताना है। ऑप्शन है चार, समय है दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर अल्प प्राण कौन होते हैं? जो हमारे विषम स्थान पर होते हैं, अर्थात बी नंबर हमारा सही हो जाएगा, का और गा यहाँ पर सही हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्न से नासिक के व्यंजन कौन है? नासिक के व्यंजन की पहचान करना है और ऑप्शन में समय आपको मिलेगा सबसे कम पाँच सेकंड और इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, अर्थात हमारा जो इया है वो हमारा नासिक है। आप सब में देख पा रहे हैं कि ये नाक से निकल रहा है, ठीक है, नाक से निकलता है, मुंह से भी निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया जा रहा है, ए ए वर्ण क्या कहलाते हैं? चार ऑप्शन है, समय है आपके पास दस सेकेंड। चलिए आंसर देखते हैं यहाँ पर आंसर हमारा डी नंबर हो जाएगा, अर्थात ए और जो ए होते हैं, ठीक है, ए और ए होते हैं वो हमारे कंठ तालव्य में आते हैं। किसमें आते हैं? कंठ तालव्य। आप इसकी नोट्स बना लेना, अच्छे क्वेश्चन है, आप समझ पा रहे होंगे टेस्ट सीरीज को देखते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि हिंदी वर्णमाला में अयोग्यवाह वर्ण कौन से हैं? अयोग्यवाह बताना है यहाँ पर, समय आपके पास दस सेकेंड।
चलिए आंसर हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा, अर्थात जो हमारे अंक और आहा होते हैं ये हमारे क्या होते हैं, ये अयोग्यवाह हमारे कहलाते हैं, ठीक है, अयोग्यवाह होते हैं, ठीक है। इन्हीं में ये अनुसर था हमारा और ये हमारे विसर्गों में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ रहा है और ये क्वेश्चन में पूछा गया है हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में बताइए किस शब्द में द्वित द्वित व्यंजन है, ठीक है, द्वित व्यंजन कौन है इसमें से, आंसर आपको बताना है, दस सेकंड का समय है। चलिए आंसर देख लेते हैं, यहाँ पर सी नंबर सही है, दिल्ली, ठीक है, दिल्ली में यहाँ पर द्वित व्यंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया जा रहा है, सा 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 हा और इसमें जो व्यंजन कहलाए जाते हैं क्या कहलाते हैं, तो आंसर हमारे यहाँ पर देख पाएंगे कि हमारा दस सेकंड का समय है, आंसर आप बताइए। चलिए यहाँ पर आंसर हमारा जो ये होते हैं सा सा, ये हमारे क्या होती हैं, संघर्षी होती हैं, ठीक है, कैसे होते हैं, संघर्षी होती हैं, ये हमारा आंसर सही हो गया सी छियालीस का सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है यहाँ पर, निम्नलिखित में बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन है, नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं, यहाँ पर दस सेकंड का समय है आपके पास। चलिए आंसर यहाँ पर हमारा ए नंबर सही हो जाएगा, खा और गा जो हमारी है वो नवीन हमारी विकसित ध्वनियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, निम्नलिखित में कौन सा घोष वर्ण है, घोष बताना है आपको, समय है दस सेकेंड। चलिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा सी नंबर, अर्थात माँ हमारा क्या हो जाएगा, घोष हो जाएगा, ठीक है, घोष। हमने बताया था कि जो हम्म चलते हैं अभी इसको हम बताते हैं आपको लास्ट में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, कौन सा अमानक वर्ण है, कौन सा अमानक वर्ण है, समय है आपके पास दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा सी, अर्थात भा जो है वो हमारा अमानक वर्ण आता है, ठीक है, भा हमारा अमानक वर्ण है। देखिए यहाँ पर माँ कर लीजिए वैसे, ठीक है, आप एक कुल लगाना है, यहाँ पर डबल कर दिया गया है भा, ठीक है, चेंज कर लेना, यहाँ पर सी नंबर भा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है यहाँ पर कि का गा जा फा ध्वनियाँ किसकी हैं, तो ऑप्शन में हमारे चार हैं, समय आपके पास दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर ये हमारी सब कैसी हैं, ये हमारी हैं जो अरबी फारसी ध्वनियों के अंतर्गत आती हैं, का गा जा फा ध्वनियाँ आती हैं हमारी अरबी वालों में आती हैं, ठीक है। आ, जैसे कह सकते हैं कि चलो आ, वैसे हमने वीडियो बना दिया है इसलिए यहाँ पर हम डिफाइन नहीं ज़्यादा कर रहे हैं ताकि समय आपको ज़्यादा लॉस ना हो। चलिए हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी होती है सबको पता होगा, फिर भी आपको पाँच सेकंड का समय दे रहा है।
चलिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा सी नंबर, अर्थात हमारा बावन सही होगा। हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी होती है? ठीक है, मूलतः वर्णों की संख्या कितनी होती है? तो बावन होती है। ठीक है, अगर वैसे बात करें तो हमारी कितनी होती है? तैंतीस होती है व्यंजनों की। ठीक है, ग्यारह हमारी किसकी होती है? स्वरों को होती है। मगर कुल स्वरों की बात करता है तो कितनी हो जाएगी? तेरह हो जाएगी। ठीक है, चलो नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर। छा ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? छा ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? ऑप्शन है आपके पास चार, समय है आपके पास दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर हमारा छह वर्ण किसमें आता है? तो सी नंबर सही हो जाएगा, संयुक्त वर्ण। ठीक है, संयुक्त वर्ण हमारा इसका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि हिंदी शब्दकोश में छह क्रम किस वर्ण के बाद आता है? ये दोबारा रिपीट हुआ है क्वेश्चन, फिर भी आपके लिए समय मिल रहा है पाँच सेकेंड। चलिए छह वर्ण किसमें आता है? तो हमारा ए नंबर सही हो जाएगा। का जो हमारा हमने बताया था कि संयुक्त हमारे जो होते हैं का धन सा से मिलता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है कि ज्ञा वर्ण किन वर्णों के संयोग से बनता है? हमने अभी चारों को बताया था कि कैसे होते हैं, ठीक है, छ, त्र, ज्ञा और स्रा जो परिश्रम वाला है, ये चार हमारे संयुक्त अर्थात संयुक्त होते हैं। तो इसमें सबको हमने डिफाइन किया था। यहाँ पर जो ज्ञा आया है वो ज्ञा हमारा क्या होता है? ज्ञा, अर्थात हमारा बी नंबर इसका सही हो जाएगा, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि अघोष वर्ण कौन सा होता है? अघोष की यहाँ पर पहचान करना है, अघोष कौन होता है? चलिए आप लोगों के कमेंट आते हैं कि सर वीडियो सही क्वालिटी सही नहीं है, तो आप थ्री जी पी में लगाइए ना। यहाँ पर आपको इस कॉर्नर पर देखना है, यहाँ पर आपके कॉर्नर में आपको तीन स्लाइड दी होगी, ठीक है। यहाँ पर आपको तीन स्लाइड दी होती हैं जो दिख रहे हैं हमारे, तो वहाँ पर आपको क्या करना है, वहाँ पर क्लिक करना है तो आपको आ जाएगा आ, जो होता है एक सौ चवालीस, ठीक है, दो सौ चालीस, तीन हमारे तीन सौ करके होगा, तीन सौ साठ। तो आप इनमें चेंज कर लिया करिए, आपको क्वालिटी पूरी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए यहाँ पर हमारा है अघोष वर्ण। तो अघोष वर्ण हमारा क्या होता है, तो हमने बताया था प्रत्येक वर्ग के प्रथम, द्वितीय और तृतीय। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कौन सा हमारा है, तो डी नंबर से हो जाएगा सा, ठीक है। सा हमारा क्या होता है यहाँ पर, अघोष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि घा उच्चारण का स्थान कौन सा है? घा बताना है, घा उच्चारण। चलिए यहाँ पर घा आप समझ गए होंगे कौन हो जाएगा, तो हमारा बी नंबर हो जाएगा, अर्थात ये कंठ ध्वनियों के अंतर्गत आता है, ठीक है, कंठ ध्वनियों के अंतर्गत आता है घा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि इनमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है? संयुक्त व्यंजन की आपको पहचान बताना है कि संयुक्त व्यंजन कौन सा है। समय आपके पास पाँच सेकेंड।
हम क्वेश्चन के अनुसार समय भी दे रहे हैं। चलिए आप समझ गए होंगे कि हमारे संयुक्त व्यंजनों की संख्या होती है चार और उसमें से बी नंबर हमारा सही हो जाएगा, अर्थात जो छा होता है छात्रज्ञा और हमारा सरा जो परिश्रम वाला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ण उच्चारण, ठीक है। चलिए यहाँ पर दिया गया है कि वर्ण उच्चारण की दृष्टि दंत नहीं है, अर्थात इसमें दंत व्यंजन कौन सा नहीं है। आपको समय मिलती है पाँच सेकेंड। चलिए यहाँ पर हमारा दंत व्यंजन कौन नहीं है तो हमारा एक वर्ग से अलग होगा, अर्थात हमारा कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पर बी नंबर, डी नंबर हमारा सही हो जाएगा। देख लीजिए जो हमारा टा है ये हमारा दूसरे में आता है, मूर्ध व्यंजन के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया जा रहा है कि जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं, ठीक है। तो जिन व्यंजन के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं, तो आपके पास ऑप्शन है चार, समय है आपके पास दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर आ जो आता है हमारा तो डी नंबर होता है अक्रांत, ठीक है। अक्रांत शब्द जो होते हैं उनके पहले हमारा अंत में क्या आता है, आ आता है। अक्रांत शब्दों के अंत में आ आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छह वर्ण किसके सहयोग से बना हुआ है। छह वर्ण किसके सहयोग से बना है, बार बार रिपीट हो रहा है। तो यहाँ पर का वर्ण जो हमारा यहाँ पर आंसर हम आपको बता दे रहे हैं, तो आपको डायरेक्ट यहाँ पर ए नंबर सही हो जाएगा, अर्थात का धन सा से मिलकर हमारा छह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी होती है, तो यहाँ पर फिर से वही क्वेश्चन आ गया है, तो आपको मिलते हैं समय पाँच सेकंड सोचने के लिए। चलिए आंसर हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। तो बी हमारा यहाँ पर हो जाएगा। स्वरों की संख्या कितनी होती है हमारी, यहाँ पर ग्यारह होती है। यहाँ पर कुछ की बात कर दिया था, कुल की बात कर देते, ठीक है। कुल की बात करता तो यहाँ पर तेरह होता, मगर कुछ की बात कर रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है, इसमें से कौन स्वर नहीं है, ऑप्शन है चार और समय है आपके पास दस सेकेंड। चलिए यहाँ पर स्वर नहीं है, आपने पहचान कर लिया होगा, तो ऑप्शन डी नंबर हमारा हो गया है, अर्थात हमारा जो ईया है ये हमारा डी नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, निम्नलिखित में कौन टा वर्ग नहीं है, कौन टा वर्ग नहीं है, आपने आंसर देख लिया है। तो टा वर्ग हमारा कौन सा नहीं है, तो हमारा कौन हो जाएगा यहाँ पर, घा नंबर, ठीक है। घा हमारा हो जाएगा इसका आंसर, घा। ये हमारा कंठ वर्ण है और ये हमारे कैसे मूर्धन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, मूर्धा के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, क्वेश्चन है हमारा चौंसठ नंबर और इसमें से हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या हमारी कितनी होती है, तो हमने हमने बताया था कि हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या होती है तैंतीस। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन हमारे ख़त्म हो गए, चौंसठ क्वेश्चन थे और चौंसठ क्वेश्चन में आपके कम से कम हमारे पचपन हाँ, आपके पचपन क्वेश्चन सही होना अनिवार्य है। अगर आपके पचपन क्वेश्चन आए हैं तो आप समझ सकते हैं कि नहीं आपका ठीक ठाक आपकी हिंदी आ रही है समय। तो फ्रेंड्स, आपको ये कमेंट करके एक क्वेश्चन बताना है। क्वेश्चन हमारा ये है कि यहाँ पर जो आ, जिन्हें बोल देते हैं हम लोग पंचम वर्ण, ठीक है, क्या बोलते हैं? पंचम वर्ण, अर्थात तो पंचम वर्ण कौन होते हैं, ठीक है, पंचम वर्ण क्या होते हैं आपको कमेंट करके बताना है। साथ में आपको बताना है कि वीडियो का आ, कैसा बनाया जाए, ठीक है, थोड़ा सा इम्प्रूव करना है कि समय ज़्यादा तो नहीं मिल रहा है या किसी प्रकार का, और साथ में आपको बताना है कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं। तो पचपन क्वेश्चन आपके लगभग सही होना अनिवार्य है। इस हिंदी टेस्ट में बहुत ही ईजी था, छोटी छोटी बातें थी। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही हमारे टेस्ट सीरीज चलती रहेगी और दीपावली दीपावली की आप सबको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। हमारा वीडियो दीपावली को भी आएगा, ठीक है। हम आपके साथ ईमानदारी से जुटे हुए हैं, आपको भी ईमानदारी से टेस्ट देना है और साथ में हमारे VDO EXAM को आपको क्रैक करना ये काम है। और ये पीडीएफ हमारी 24 घंटे के बाद ही आपको मिलेगी। आप लोग बोलते हैं कि नहीं सर पीडीएफ डाल दीजिए, पीडीएफ डालने से ही मतलब क्या हुआ, आप उसको बारे में सोचिए। यहाँ पर टेस्ट समय दिया जा रहा है, समय हमारे पास है 40 मिनट का, तो 40 मिनट में वो कन्फर्म हो जाना चाहिए, इसलिए पीडीएफ पूरी 24 घंटे के बाद ही अपडेट की जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लाइक भी करते रहिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं आके।